विष्णु जैन जी, पहला सवाल आप ही से, क्योंकि आप इस केस को इतने करीब से ट्रैक कर रहे हैं और वहां पर आप मौजूद हैं varanasi court में। क्या कार्बन, रेडियो carbon dating को लेकर जो अपील की गई उसी में कमी रह गई? क्योंकि एक्सपर्ट्स मानते हैं कि इस तरह के अगर शिवलिंग पत्थर से है, जिस भी चीज से है, उसमें रेडियो carbon dating मुमकिन ही नहीं है, उसको भंग किए बिना।
अंजना जी, सबसे पहले मैं ये क्लैरिफाई करना चाहता हूं और ये बात हमने कोर्ट के पटल पे भी रखी कि हम carbon dating या अदर तकनीक के हिसाब से शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच चाहते हैं।
हाँ,
हमने कोर्ट के सामने ये भी क्लैरिफाई किया कि हम शिवलिंग को किसी भी तरह से क्षति पहुंचाना नहीं चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि वैज्ञानिक रूप से, साइंटिफिक रूप से शिवलिंग की जांच की जाए। और जैसे आदमी अपनी बात रखते हुए बहुत सारे सजेशंस देता है, इसमें हमने ग्राउंड पेनिट्रेशन रेडार के जरिए सर्वे की मांग की है, carbon dating के जरिए सर्वे की मांग की है और अन्य तकनीक के माध्यम से सर्वे की मांग की है। अब मेरी मांग को समझने के लिए जरा इस चीज को समझ लीजिए कि जब इस शिवलिंग की साइंटिफिक और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा इसकी जांच होगी तो जांच के बहुत सारे पहलू होंगे। पहला पहलू यह होगा कि इसके नीचे तक यह एक्सकेवेट किया जाएगा कि यह शिवलिंग कितने नीचे तक गया है। पहली बात, उस एक्सकेवेशन के दौरान हो सकता है ऐसी चीजें मिले जिसकी carbon dating की जा सकती है। इसलिए अगर कोई मेरी एप्लीकेशन पढ़ेगा तो मैंने अपनी एप्लीकेशन में लिखा है कि शिवलिंग के इर्द गिर्द के एरिया की carbon dating की जाए। बहुत बड़ा समाज में भ्रम फैलाया गया ये बोल के कि हमने शिवलिंग को क्षति पहुंचाने के लिए उसकी carbon dating की मांग की है और अगर carbon dating करेंगे तो शिवलिंग को क्षति पहुंच जाएगी। मैं आपके माध्यम से क्लैरिफाई करना चाहता हूं और कोर्ट में भी क्लैरिफाई किया कि हमने शिवलिंग को क्षति पहुंचाने के लिए कोई भी टेक्निक ऐसी अडॉप्ट की जाए, ऐसी कोई बात कही नहीं है। दूसरी बात, carbon dating वहां पे होती है जहां पे किसी भी तरह का जीवाणु होता है। तो पहले एएसआई के जब एक्सपर्ट्स आएंगे वो ये भी रूल आउट करेंगे कि यहां पे carbon dating हो सकती है कि नहीं हो सकती है, और उसके बाद किस माध्यम से ये असर्टेन किया जा सकता है कि ये शिवलिंग एज में कितना पुराना है, कितना डेप्थ है इसका, क्या लेंथ है, क्या ब्रेथ है, ये सारी चीजें, और क्या ये fountain है कि शिवलिंग है, इस चीज को असर्टेन करने के लिए हमारी मंशा है। मैं आपके सामने यह भी बताना चाहता हूं कि मुस्लिम पक्ष ने एफिडेविट दिया जो मेरे सामने है, जिस एफिडेविट के पैरा दो में और पैरा नौ में उन्होंने कहा है कि ये fountain है कि शिवलिंग है, ये एडजुडिकेट होना और एसर्टेन होना बाकी है। तो आज मुद्दा यह है और सवाल यह है कि किस माध्यम से एसर्टेन होगा। बिना साइंटिफिक जांच के क्या कोई और मेथड है जिससे एसर्टेन हो सकता है?
पता चलना चाहिए आसिफ खान साहब कि कितना पुराना है, उससे ये क्लियर हो जाएगा ना जो फव्वारा फव्वारा कहा जा रहा है।
साढ़े चार सौ साल पुराना है मैडम, अब से नहीं है, साढ़े चार सौ साल से वो फव्वारा है, उस पर वो फव्वारा है उस, उस, जी, उस, इस आकार के कम से कम जो डेढ़ सौ दो सौ साल पुरानी मसाजिद है उनमें सब में है।
हम्म, ये फव्वारा इस आकार का फव्वारा, हाँ,
आगरे में भी है, बदायूं में भी है, और यहाँ मैंने जितनी दो तीन जगह देखे हैं, यहाँ अहमदाबाद में भी है।
कोई फोटो है क्या आपके पास?
और मैडम इतने दिन पहले मैंने फ़ोटो तो खींचा नहीं था, जब तो मोबाइल जब मैं घूमने गया था जब तो फ़ोटो नहीं, उस जमाने में फ़ोटो ये क्या मोबाइल नहीं थे बीस साल पच्चीस साल पहले, तो मैं उस जमाने में
अच्छा अच्छा फ़ोटो नहीं दिखाएँगे।
फ़ोटो तो आज भी बैन होगी शायद आपके यहाँ।
घूमा। जी
फ़ोटो खींचना तो आज भी बैन है शायद आपके यहाँ सर।
नहीं, इन पत्थरों की खींचने की बैंड नहीं है, आपकी और मेरी खींचने की बैंड होगी।
चलो, लेकिन आप तो आते हैं ना कैमरे के सामने।
बा, बात बात यह है कि मैडम के सरकार अब ज़िम्मेदारी कोर्ट की है, दोनों पक्ष कोर्ट में मौजूद हैं और कोर्ट अपना फैसला लेगा।
हम्म
दोनों पक्षों को सुनने के बाद कोर्ट की ज़िम्मेदारी बनती है कि वो देश के लोगों के सामने सच्चाई को सामने लाए। कि
सच्चाई के लिए तो वैज्ञानिक पद्धति से कितना पुराना है ये जाँच होनी चाहिए,
वैज्ञानिक पद्धति से कह रहे हैं, वैज्ञानिक पद्धति से कह रहे हैं वैज्ञानिक के इस तरह की रेटिंग नहीं हो, पत्थर पे नहीं हो सकती। अब सरकार कोर्ट की ज़िम्मेदारी, ना मेरी ज़िम्मेदारी ना वकील साहब की, उन्होंने जी बिल्कुल
लेकिन आप भी जानना चाहेंगे दूसरी दूसरी पद्धति से अगर जाँच हो सकती है जाँच हो, क्योंकि मुस्लिम पक्ष अपोज कर रहा है कोर्ट में, इसीलिए मैं पूछ रही हूं आपसे।
मुस्लिम पक्ष ने अपोज किया है, अपोज करने की ज़िम्मेदारी उसकी है। वो कह रहा है कि अब वो है फव्वारा है, ये है ही नहीं इसकी क्या उसकी
विष्णु जी जवाब देना चाह रहे हैं आपकी बात पे। विष्णु जी, और और कोर्ट ने कहा था आज फैसला देंगे, आज सुरक्षित रख लिया, इसकी क्या वजह थी?
अंजना जी, मैं एक बात
जी जी,
अंजना जी देखिए, मैं एक बात कहना चाहता हूं कि यहाँ पे मेरे भाई ये कह रहे हैं कि ये फव्वारा है, मैं ये बात कह रहा हूं शिवलिंग है। मुझे कोई आदमी ये बताए एसर्टेन कैसे होगा? क्या सिर्फ मेरे कह देने से ये मान लिया जाएगा कि ये शिवलिंग है? कोर्ट के पटल
भी कह दिया, हमने कह दी कोर्ट क्या
एक
पे section
करेगा।
एक मैं, मैं
45 of Indian evidence act में कोर्ट को ये पावर है कि वो एक्सपर्ट ओपिनियन बुला सकता है, एक्सपर्ट ओपिनियन ले सकता है। और मैं एक बात और कहना चाहता हूं, सीपीसी में ऑर्डर 26 रूल 10 ए में कोर्ट को पावर है साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन के लिए कमीशन जारी करने की। जहां तक आपको दूसरे सवाल की बात है, आज कोर्ट में यह केस ऑर्डर के लिए लगा हुआ था, आज इस पे फैसला ही आना था कि इसमें साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन बैठेगा कि नहीं।
हाँ।
पर कोर्ट की ये पावर होती है कि अगर कोर्ट को कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए तो कोर्ट ने उसमें दो मुद्दों पे हम पे हमसे क्लैरिफिकेशन लिया था।
हाँ।
पहला, ये शिवलिंग इस सूट प्रॉपर्टी का पार्ट है कि नहीं है, ये सूट का पार्ट है कि नहीं, जिसपे हमने कोर्ट के सामने प्रेयर पढ़ के उनको वो, वो बात क्लैरिफाई कर दी थी।
हम्म
और दूसरा मुद्दा ये था carbon dating का, जो मैंने आपके सामने क्लैरिफाई किया और कोर्ट के पटल पे भी यही बात रखी कि बिना शिवलिंग को क्षति पहुंचाए हुए, बिना शिवलिंग को किसी भी तरह से छेड़छाड़ किए हुए वैज्ञानिक माध्यम से जांच की जाए कि ये शिवलिंग की क्या लेंथ है, विड्थ है, कितना गहरा है और ये कितना पुराना है, इन सारी चीजों की जांच की जाए। अब अगर मेरे भाई ये कह रहे हैं कि फव्वारा है तो इनको तो इस चीज में सपोर्ट करना चाहिए। अगर फव्वारा होगा तो वो भी एसआई की जांच में सामने आएगा, और अगर शिवलिंग होगा तो वो भी एसआई की जांच में सामने आएगा।
अरे भाई कौन सी ऐसी साइंस है जिससे पता लग जाएगा बिना उसे टच किए हुए? कौन सी ऐसी चीज है उसमें केमिकल लगाना पड़ेगा उसे
वो पूछना चाह रहे हैं क्या करेंगे, कैसे पता चलेगा?
कौन सी एक साइंस है?
मैंने बताया तो मैं बता, ग्राउंड पेनिट्रेशन रेडार के जरिए, सर मैं बता रहा हूं, मैं मैंने एक मिनट सुन लीजिए। ग्राउंड पेनिट्रेशन रेडार के जरिए ये असर्टेन हो सकता है अंजना जी कि ये कितने नीचे तक गया हुआ है। हमने आपको याद होगा पहले भी आपके चैनल पे बात कही थी कि शिवलिंग जो है वो बहुत नीचे तक गया है। जब नीचे वजू खाने की दीवार खोली जाएगी तो शिवलिंग का भव्य स्वरूप, इसका अर्घा अभी दिखना और मिलना बाकी है, तो वो जीपीआर के जरिए किया जा सकता है। दूसरी मांग हमने ये भी कही थी कि जो शिवलिंग है उसके नीचे के एरिया का एक्सकेवेशन किया जाए, और ये क्योंकि ये शिवलिंग फर्स्ट फ्लोर पे मिला है अंजना जी, फर्स्ट फ्लोर पे मिला है, वजू एरिया जो है फर्स्ट फ्लोर पे मिला है। तो जब ये नीचे जाएगा और वहां पे एक्सकेवेशन होगा तो पता चलेगा कि नीचे क्या है और उसके नीचे क्या है। दूसरी बात, ये एक्सकेवेशन तो हो ही सकता है। और तीसरी बात, ये जो शिवलिंग के ऊपर आज अपने चैनल पे सीमेंट नुमा आकृति दिखा रही है, ये भी पता चलेगा कि ये सीमेंट नुमा आकृति किस मटेरियल की है, सीमेंट है कि नहीं है। जब वैज्ञानिक इसमें बैठेंगे तो वो अपने स्तर से इसकी जांच करेंगे। पर मैंने आपके सामने अपने पेटिशनर्स की, जो पेटिशनर नंबर दो से पांच है, उनकी मंशा क्लियर कर दी कि बिना डैमेज पहुंचाए हुए शिवलिंग की वैज्ञानिक जांच पॉसिबल है। और आपने अभी अपने चैनल पे एक वैज्ञानिक की इंटरव्यू आपने उसको दिखाया, जिन्होंने कहा कि रेडियो carbon dating के जरिए यह पता लगाया जा सकता है कि शिवलिंग की क्या एज है।